नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका, आप दिखने शुरू कर चुके हैं कबर ला जवाब साल 2016 में आई फिल्म, MS धोनी, The Untold Story, अभिनेता शुषान सिंग राजपूत के जीवन के एक टर्निक पॉइंट सावेत हुई हाला कि उससे पहले वीवे बड़े परदे पर कई किर्दार निभा चुके थे धोनी फिल्म ने शुषान्त को एक अलग पहचान दी और इस फिल्म के बाद शुषान्त के फिल्मी केरियर का ग्राफ तेजी से उपर के लिए बढ़ने लगा यहां मापको दिखाने वाले हैं बॉलीवूड की मशूर अभी नित्री केत्रीना कैफ का एक वीडियो जिसमें उन्होंने शुषान्त के अभने के बारे में अपनी राय प्रस्तुत की शुषान्त के निधन के बाद उनके कई वीडियो सामने आये इस बीच के ट्रीना कैफ का एक वीडियो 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 वाइरल हो रहा है जिसमें वो शुषान सिंग राजपूत की फिल्म एमेस धोनी अंटोल्ड स्टोरी का जिक्र करते नजर आई वीडियो तीन चार साल पुडाना है लाइब चैट सेशन के दोरान कैट्रीना की एक प्रशंशक ने उनसे पूछते हैं कि हाल फिलाल के किस कलाकार का अभिनय उन्हें पसंद आया है इस सवाल के जवाब में केट्रीना शुषान सिंग राजपूत का नाम लेती हैं केट्रीना ने जब वीडियो बनाया उस वक्त फिल्म एमेस धोनी दोयार सोला जो थी वो रिलिव भी थी केट्रीना फिल्म का जिक्र करते हैं कि धोनी हाल ही में रिलिव भी है मुझे लगता है कि शुषान्त ने फिल्म में काफी अच्छा काम किया है मैं अपने दोस गट्टू अभिशेक कपूर से मिली थी जिन्होंने मेरी फिल्म फितूर निज़ेशित की थी उन्होंने भी शुषान्त के साथ काम किया हुआ है बता दें कि फितूर को अभिशेक कपूर ने निजदेशित किया है, हाला कि अभिशेक ने ही शुशान्त को फिल्म काय पोच्छे में लिया था, अब आपको दिखाते हैं कि वो वीडियो जो कैटरीना कैफ ने लाइफ चैट के दौरान बोला था, अगर आपको वीडियो पसं वेगा रन्यवाद